अगर आप फ्रंट एंड डेवलपर हैं या फिर फ्रंट एंड डेवलपर बनना चाहते हैं तो आपके लिए दो सूटेबल चॉइस है, Angular और React. ये दोनों ही बहुत ज़्यादा पॉपुलर है और अक्सर जो है आप कंफ्यूज रहते होंगे कि दोनों में से कौन सा बेटर है, कौन सा सिलेक्ट करें। कई बार ऐसा होता है कि आप एज अ फ्रेशर आप ज्वाइन किए किसी कंपनी में और आपको आप जो है Angular में आपको काम मिल गया, बट आप चाहते हैं कि React ज़्यादा बेटर है या फिर दोनों में सही कौन है, ओके, या फिर React में आपको काम मिल गया और आपको लगता है कि Angular भी तो सूटेबल चॉइस हो सकता है because Angular is backed by Google, right. तो फिर आ, कौन सा बेटर होगा और आपके लिए कौन सा सूटेबल होगा, कई बार आप कंफ्यूज रहते होंगे। तो इस वीडियो में मैं कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा, दोनों के डिफरेंसेस को बताऊंगा और ऐसे भी दोस्तों इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इंटरव्यू में अक्सर ये पूछा जाता है कि दोनों में डिफरेंस क्या है। हालांकि हो सकता है कि आप सपोज that React जानते हैं, Angular नहीं पता आपको, बट फिर भी जनरल नॉलेज आपको होना चाहिए, आपको कुछ आ, उसके कुछ फीचर्स के बारे में पता होना चाहिए कि आखिरकार जब आप सेलेक्ट कर रहे हैं तो किस बेसिस पे सेलेक्ट कर रहे हैं, उसके एडवांटेज क्या एडवांटेज क्या है, क्योंकि दोनों ही front end front end framework है, फ्रंट एंड फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी है, राइट। Angular जो है फ्रेमवर्क है और React एक लाइब्रेरी है। एग्जैक्टली क्या एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज है और किस प्रोजेक्ट के लिए कौन सा सूटेबल होगा, तो आपको ये दोस्तों पता होना चाहिए। इट डजेंट मैटर कि आप Angular डेवलपर हैं या फिर React डेवलपर हैं, as a front end developer, as a general knowledge आपको पता होना चाहिए। इंटरव्यू के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए उसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज देख लेते हैं, आ, उसके फीचर्स के उसके फीचर्स देख लेते हैं। तो देखिए Angular की बात करें तो Angular एक कंप्लीट फुल फ्लेज्ड फ्रेमवर्क है, okay, full featured framework, and React जो है एक जस्ट एक लाइब्रेरी है। अब क्योंकि Angular एक फुल फ्लेज्ड फ्रेमवर्क है तो उससे रिलेटेड उसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों हो सकते हैं, वैसे React के भी हो सकते हैं क्योंकि ये एक जस्ट एक एक जस्ट लाइब्रेरी है। तो पहला एडवांट अगर हम बात करें तो क्योंकि ये फुल फ्लेज फ्रेमवर्क है तो मोस्ट ऑफ द जो इसके कंपोनेंट है, मोस्ट ऑफ द लाइक किसी भी एक front-end development के लिए जो कुछ भी रिक्वायर्ड फीचर्ड है, most of the required feature already in build Angular के द्वारा दिए जाते हैं क्योंकि एक कंप्लीट फ्रेमवर्क है। बट React में React में आपको थर्ड पार्टी लाइब्रेरी पर भी डिपेंड रहना पड़ सकता है।
बट दोस्तों दोनों ही यूआई कंपोनेंट को रेंडर करने के लिए फोकस करते हैं। ओके, यूआई कंपोनेंट होता क्या है? अगर आप वेब पेज देखते हैं तो सपोज हेडर हो गया, फुटर हो गया, साइड बार हो गया एंड बीच में भी फॉर्म्स हो गए एंड और भी कुछ एरियाज हो गए। तो दोस्तों हर एक एरिया को, हर एक सेक्शन को आप जो है ऑटोमेट कर सकते हैं। ऑटोमेट, ऑटोमेट मीन्स आप कंपोनेंट बना सकते हैं। जैसे, जैसे आप एक फंक्शन बनाते हैं, आपको याद होगा जस्ट आप, जस्ट आप एक फंक्शन बनाइए, उसमें कुछ आर्गूमेंट पास कीजिए और आपको आउटपुट मिल जाएगा। उसी टाइप से आप जो है एक कंपोनेंट बनाएंगे और जहाँ कहीं भी वो कंपोनेंट चाहिए, कंपोनेंट कुछ भी हो सकता है, एक कंपोनेंट के अंदर फॉर्म भी हो सकते हैं, एक कंपोनेंट के अंदर कुछ बटन हो सकते हैं, कुछ टेक्स्ट लिखे होते हैं। ओके, एक एरिया होगा उसमें, आई मीन एक डिवीजन होगा उसमें टेक्स्ट लिखे हो सकते हैं, थोड़ा सा स्टाइलिश हो सकता है वो। तो अगर उसी चीज़ को अगर मल्टीपल टाइम्स हमको रेंडर कराना है तो आपको जस्ट वहाँ पे टेक्स्ट, टेक्स्ट पास करना है। ओके, टेक्स्ट पास करना होगा, ऐसा नहीं है कि आपको, आप जब फिर से उस कोड को लिखेंगे तो ये काम आसान हो जाता है। क्योंकि दोस्तों फ्रंट एंड जो फ्रेमवर्क एंड लाइब्रेरी है उसका काम ही यही है कि आपके काम को आसान कर दे, बार बार एक ही चीज़ को नहीं करना पड़े। तो दोनों का फोकस दोस्तों एक ही है, दोनों जो है यूआई कंपोनेंट को रेंडर करते हैं वेब पेज में। इससे क्या होगा कि पेज रिफ्रेश नहीं होगा। देखिए एक पेज होता है, राइट, वेब पेज में क्या होता है कि उसमें H T M L, C S S and JavaScript code लिखे होते हैं। H T M L, C S S से जो है वो चीज़ें दिखाई देते हैं, विजुअलाइजेशन होता है और चीज़ें रेंडर होती हैं। बट जावास्क्रिप्ट क्या काम करता है, उसको मैनिपुलेट कर सकता है, उसमें चीज़ों को ऐड कर सकता है। जावास्क्रिप्ट में एक, एक पावर होता है कि वो कुछ भी मैनिपुलेट कर सकता है। आप चाहेंगे कि एक एरिया आ जाए तो वो भी आ जाएगा, आप चाहेंगे कि एक फॉर्म ऑटोमेटिक आ जाए तो आप जावास्क्रिप्ट कोड करके आप चेंज कर सकते हैं, पहले वाले को हटा सकते हैं, नया कुछ डाल सकते हैं। तो जो मर्जी वो चाहें तो आप आ, कर सकते हैं जावास्क्रिप्ट की मदद से। तो बेसिकली दोस्तों Angular और React भी यही करते हैं। ये JavaScript at the end of the day, क्योंकि देखिए ब्राउज़र जो होता है ना वो केवल जावास्क्रिप्ट ही समझता है, राइट। तो वो क्या करेगा, जावास्क्रिप्ट का कोड होगा, आ, उसमें कुछ लॉजिक्स लिखे होंगे, उस लॉजिक्स के आधार पे चीज़ों को रेंडर करेगा। मतलब जो वहाँ पे कंटेंट है वो कंटेंट और जो सपोज ब्लॉक है, कुछ भी एनीथिंग, वो मैनिपुलेट कर सकता है, मतलब उसको चेंज कर सकता है, मॉडिफाई कर सकता है।
क्या मॉडिफाई करेगा तो लॉजिक के ऊपर डिपेंड करता है, आपने लॉजिक क्या लिखा है। आप चाहते हैं कि कोई बटन क्लिक करे, फॉर्म हटकर उसमें आ जाए कि सपोज एट फॉर्म एक है फिल किए, तो क्या होगा कि जब आप क्लिक करेंगे, सेव करेंगे, तो एक एपीआई कॉल होगा और वो डेटा जो फिल किए वो बैकएंड में जाकर सेव होगा। सेव होने के बाद वहाँ से रिस्पॉन्स आएगा कि ये सक्सेसफुली डेटा सेव हो चुका है, तो उसको आपको दिखाना है। तो आप चाहेंगे तो फॉर्म को गायब कर सकते हैं, हाइड कर सकते हैं और वहाँ पे कुछ दूसरा ब्लॉक ले आ सकते हैं। वो ब्लॉक में ग्रीन कलर का कुछ लिखा होगा कि फॉर्म सेव्ड सक्सेसफुली, और उसके लिए पेज रिफ्रेश करने की ज़रूरत नहीं है। मतलब जो भी कंटेंट है जहाँ पे है वहीं पे पड़े रहेंगे, केवल वही पार्ट चेंज होगा जहाँ पे चेंज होना चाहिए, मतलब जहाँ पे मैनिपुलेशन होना चाहिए। तो इसका मतलब ये है कि ये थोड़ा सा फास्ट भी हो जाता है। अगर आप ट्रेडिशनल अप्रोच से अगर कोड बनाते, केवल H T M L, C S N Java, C S S and JavaScript use करके बनाते, तो भी आप सेम चीज़ को अचीव कर सकते थे। बट हम लोग फ्रेमवर्क और लाइब्रेरी क्यों यूज करते हैं? ताकि हमारा काम आसान हो जाए, जल्दी हो जाए, राइट। तो यहाँ पे वो आसान हो जाता है और पेज रिफ्रेश भी नहीं होता और सारे कंटेंट बार बार लोड नहीं होंगे, क्योंकि सारे कंटेंट को बार बार लोड कराइएगा तो अगेन वो थोड़ा सा स्लो हो जाएगा, वो घूमता रहेगा। पहले के ज़माने में दोस्तों आपको शायद नहीं पता होगा, तो पेज ऊपर में गुल घूमते रहता था, स्पीड भी नहीं होती थी इंटरनेट की, और ऊपर में घूमते रहता था, लोड होने में काफ़ी टाइम लगते थे। बट आज के डेट में जो है उतना टाइम नहीं लगता, वही पार्ट वही कंटेंट चेंज होता है जो कंटेंट होना चाहिए। तो ये सब जो है, ये सब जो फीचर्स है वो Angular, React और व्यू जेएस भी है, ऐसे फ्रंट एंड जो फ्रेमवर्क है इसके ज़रिए पॉसिबल हो पाया है। ओके, बट हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Angular और React के बारे में, तो कौन सा सूटेबल चॉइस होगा। तो देखिए, React जो है सूटेबल चॉइस होता है स्मॉलर और इस आई मीन स्मॉल जब जो एप्लीकेशंस होते हैं उसके लिए बहुत ही सूटेबल चॉइस होता है React. ओके, और दोस्तों जो मीडियम और स्मॉल रेंज के जो प्रोजेक्ट होते हैं, ऐसे प्रोजेक्ट, ऐसे नंबर ऑफ प्रोजेक्ट बहुत ज़्यादा होते हैं, तो इसकी रिक्वायरमेंट थोड़ा ज़्यादा होती है। तो React में नंबर ऑफ प्रोजेक्ट ज़्यादा होते हैं because smaller and medium range के प्रोजेक्ट भी ज़्यादा होते हैं। बट अगर Angular की बात करें तो Angular सूटेबल चॉइस होता है लार्ज एंड कम्प्लेक्स एप्लीकेशन के लिए। कई बार दोस्तों क्या होता है, इंडस्ट्री में ऐसा देखा जाता है कि कई जो है ऑफलाइन या फिर सपोज विंडोज़ के एप्लीकेशन है, ठीक है, विंडोज़ हो गया, तो कई बार क्या होता है बहुत ही कम्प्लेक्स एप्लीकेशन है, बट उसी कम्प्लेक्स एप्लीकेशन को अगर हम लोग वेब बेस करना चाहें तो क्योंकि आज के डेट में ऑनलाइन से सब जुड़े हुए हैं, ऑनलाइन से सब कुछ कनेक्टेड है। तो दोस्तों और कोई भी जो है कहीं से भी एक्सेस कर सकता है, सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। आ, ओके, तो फिर इस कंडीशन में दोस्तों Angular में बनाना वो कम्प्लेक्स एप्लीकेशन ज़्यादा सूटेबल चॉइस हो जाता है, क्योंकि ये कंप्लीट फुल फीचर्ड फ्रेमवर्क है। इसमें कई सारे ऐसे लाइब्रेरी मौजूद हैं जो किसी भी फ्रंट एंड एप्लीकेशन के लिए चाहिए। ऐसा हो सकता है कि बहुत ही कम थर्ड पार्टी लाइब्रेरी आपको यूज करना पड़े अपने प्रोजेक्ट में, बट अगेन अगर आप थर्ड पार्टी लाइब्रेरी यूज करना भी चाहते हैं तो एब्सोल्युटली फाइन, आप यूज भी कर सकते हो, तो फ्लेक्सिबिलिटी है ही। बट क्योंकि ऐसे प्रोजेक्ट कम होते हैं तो मार्केट में दोस्तों डिमांड भी कम रहेगा। ओके, ऑब्वियस सी बात है। नाउ अगर आप दोनों में बात करें तो Angular के लिए जो JavaScript frameworks में नए हैं वो जल्दी सीख सकते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्तों JavaScript का बस बेसिक चाहिए। Angular जो है टाइप स्क्रिप्ट में लिखा गया है, आपको टाइप स्क्रिप्ट यहाँ पे चाहिए। ओके, आप जो है JavaScript यूज नहीं कर सकते। तो आपको यहाँ पे क्योंकि टाइप स्क्रिप्ट यूज करना है तो Angular का अगर बेसिक अगर आपको पता रहेगा तो आपका काम चल जाएगा। बट वहीं React में आपको बहुत ही एक्सपीरियंस्ड वाला नॉलेज होना चाहिए JavaScript में। और अगेन डिमांड की बात करें तो दोनों का ही डिमांड बहुत अच्छा है मार्केट में। बट मुझे ऐसे लग, ऐसा लगता है कि अगर दोनों में अगर ये बात करें कि किसमें डिमांड ज़्यादा है कंपेरेटिवली, तो दोस्तों ऑफकोर्स React का डिमांड ज़्यादा होगा, because again number of project ज़्यादा है और एक्सपीरियंस्ड JavaScript डेवलपर ही ईजिली काम कर सकते हैं। तो फिर थोड़ा सा चैलेंजिंग भी होता है, और ऐसे डेवलपर जो JavaScript अच्छे से जानते हैं वैसे बहुत कम होते हैं। ऐसे बहुत लोग React सीखते हैं, बहुत लोगों को React पता होता है। कोई भी अगर JavaScript सीख रहा है तो अगर वो फ्रंट एंड में ऑफ कोर्स, क्योंकि JavaScript सीखने का मतलब ये है कि वो फ्रंट एंड डेवलपर बनना चाहता है, तो फिर वो React तो सीख लेते हैं, बट उस लेवल का दोस्तों नॉलेज नहीं होता। तो जो एक्सपीरियंस JavaScript डेवलपर होते हैं वो बहुत कम होते हैं, क्योंकि बहुत कम लोगों के पास वो अंडरस्टैंडिंग होती है। तो दोस्तों React उसमें जो है स्टैंड आउट हो जा होना जो है जो है पॉसिबल है। आप अगर बहुत अच्छा नॉलेज है JavaScript में तो React सीखना भी आसान है, काम करना भी आसान है और स्टैंड आउट ईजिली हो जाएंगे। नाउ सैलरी भी दोनों में ऑलमोस्ट सेम है। आई I mean mean, मैं आगे आपको डेटा शेयर करूंगा कि कितना सैलरी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं एज ए Angular और React डेवलपर।
बट दोस्तों इसमें एक बात इंपॉर्टेंट है कि React जो है बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, रीज़न तो आपने देख ही लिया होगा। ओके, हालांकि दोनों ही सही है, Angular is backed by Google और गूगल कई सारे अपने प्रोजेक्ट्स में इसका इस्तेमाल करता है, और क्योंकि गूगल बहुत बड़ा कंपनी है और वो इसका इस्तेमाल बहुत ही एक्सटेंसिवली यूज करता है, Angular मटेरियल भी यूज करता है, तो दोस्तों कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। I don't think कि Angular कहीं भी जाने वाला है मार्केट में, कहीं भी नहीं जाने वाला, और लार्ज एप्लीकेशन के लिए हमेशा Angular बेस्ट चॉइस होगा। बट React React की बात करें तो पॉपुलर पॉपुलैरिटी के मामले में Angular से कहीं आगे है। तो दोस्तों अगर स्टैक ओवरफ्लो डेटा के सर्वे के अकॉर्डिंग बात करें तो React जो है चालीस परसेंट जो डेवलपर होते हैं, मतलब जितने भी JavaScript framework यूज करने वाले डेवलपर होते हैं उसमें चालीस परसेंट डेवलपर React यूज करते हैं और सत्ताईस परसेंट जो डेवलपर हैं वो Angular यूज करते हैं। तो ऑब्वियस ही बात है पॉपुलैरिटी के मामले में बहुत ही फार, बहुत आगे है React, बहुत आगे है। ओके, बट Angular की बात करें तो it's also a good number, forty seven percent of developer use करते हैं। एंड uh, बाकी जो बच गया उस परसेंटेज में बहुत सारे फ्रेमवर्क आ जाते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट पॉपुलर अगर कोई फ्रंट JavaScript का फ्रेमवर्क है तो वो है व्यू जेएस। बट ये दोनों कंपेरेटिवली ज़्यादा पॉपुलर है, इसीलिए मैं उसके बारे में नहीं बात कर रहा हूँ। ओके, तो React अगर यूज करना चाहते हैं तो इसमें आ, कोई बैड डिसीजन नहीं होगा, बहुत बैड चॉइस नहीं होगा। Of course it's really very popular and forty percent सोचिए, मतलब ऑल अराउंड आप बोल सकते हैं कि uh, आधे आधे डेवलपर जो JavaScript यूज करते हैं, मीन्स जो JavaScript डेवलपर है वो React यूज करते हैं। नाउ अगर हम ये डेटा देखें, इंडिया से बाहर का मैं डेटा शो कर रहा हूँ, ठीक है। अगर इंडिया से बाहर आप जानना चाहते हैं कि दोनों में कितना सैलरी मिल सकता है, तो दोस्तों React में क्लियरली एक लाख सत्रह हज़ार, ओके, एक लाख सत्रह हज़ार यू एस डी, एक लाख सत्रह हज़ार डॉलर, एंड Angular में एक लाख बारह हज़ार डॉलर। ओके, तो क्लियरली यहाँ पे देख सकते हैं कि पाँच, five thousand, five thousand U S D dollar ज़्यादा React डेवलपर कमाते हैं। तो आप समझ सकते हैं ये डेटा इंडिया से बाहर का है।
तो React डेवलपर थोड़ा ज़्यादा पैसे कमाते हैं। जो मैं डेटा यहाँ पे मैं जो सर्वे का जो रिसेंट सर्वे का जो डेटा है मैं उसके अकॉर्डिंग बात कर रहा हूँ। ये जो दोस्तों डेटा है वो हायर्ड और स्टैक ओवरफ्लो से मैं लिया हूँ। वहीं दोस्तों अगर इंडिया की बात करें तो इंडिया में अगर आप Angular डेवलपर की सैलरी अगर देखें तो अगर कोई फ्रेशर अगर है तो Angular की सैलरी ऑन एन एवरेज 5.2 लाख है, ओके। एंड अगर आ, एक से चार साल का अगर कोई किसी का पास एक्सपीरियंस है तो उसका जो सैलरी होगा वो 3.5 लाख से 14 लाख के रेंज में होगा। और चार से चार से सोलह ईयर का जो इसका एक्सपीरियंस है वो पाँच से सोलह लाख का पैकेज Angular में एक्सपेक्ट कर सकता है। वहीं अगर छः प्लस से ज़्यादा है तो सात लाख से अठारह लाख का package as a Angular developer मिल सकता है। वहीं अगर React की बात करें तो React में मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ ऑलमोस्ट सेम है और React में इनफैक्ट थोड़ा कम ही दिखाई दे रहा है, Angular में ज़्यादा था। जैसे मैं बात करूँ एवरेज सैलरी चार से छः साल के एक्सपीरियंस वालों का Angular में 8.5 लाख से सोलह एट पॉइंट फाइव लाख एवरेज सैलरी है, मतलब पाँच लाख से सोलह लाख के बीच में। बट वहीं React की बात करें तो आठ लाख एवरेज सैलरी है और चार लाख से पंद्रह लाख के बीच में जनरली सैलरी देखने को मिलता है। तो इंडिया में बात करें तो Angular के प्रोजेक्ट्स थोड़े ज़्यादा हैं, आई मीन Angular का सैलरी जो है थोड़ा ज़्यादा है और इट्स जस्ट स्लाइटली मीन्स थोड़ा सा ज़्यादा है, but on an average same ही आप मान सकते हैं। तो it's it not be bad choice, आप Angular सीखना चाहते हैं या React सीखना चाहते हैं। क्योंकि दोस्तों कई बार क्या होता है कि आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो ऐसा हो सकता है कि आप React सीख कर गए और देख रहे हैं यहाँ पे तो Angular का ही प्रोजेक्ट भरा पड़ा है और आपको दोबारा से Angular सीखना पड़ रहा है। मैं वैसा देखा हूँ, क्योंकि पॉपुलैरिटी के हिसाब से लोग React तो सीख लेते हैं बट उतने ज़्यादा प्रोजेक्ट नहीं मिलते React में, Angular में मिलना स्टार्ट हो जाते हैं। तो कई बार Angular सीखना पड़ जाता है। और दोस्तों ये बस प्रोजेक्ट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको सीखना होता है, ओके। जब Angular के प्रोजेक्ट अगर हैं 27% लोग यूज कर रहे हैं बट वो डेवलपर ही नहीं रहेंगे तो ऑब्वियस सी बात है सब लोग अगर React सीखेंगे तो Angular का डिमांड तो बढ़ ही जाएगा, Angular डेवलपर का डिमांड। तो दोनों में से कोई भी सीखते हैं तो कोई भी बैड चॉइस नहीं होगा। जो भी मैं डेटा दिखाया इसके अकॉर्डिंग तो यही पता चलता है कि क्योंकि स्मॉल और मीडियम प्रोजेक्ट ज़्यादा हैं तो React का तो ज़्यादा I mean number of project ज़्यादा रहेंगे और उसके वजह से पॉपुलैरिटी भी ज़्यादा रहेगी। बट Angular Angular भी आप सीख सकते हैं because Angular केवल big enterprise full feature framework के लिए इस्तेमाल किया जाए। आई मीन फुल फीचर्ड जो प्रोजेक्ट्स होते हैं आई मीन ये तो फुल फीचर्ड फ्रेमवर्क है तो इंटरप्राइज प्रोजेक्ट के लिए ही इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर बात करें तो थोड़े से कम्प्लेक्सिटी भी ज़्यादा होते हैं Angular में, तो उसके अकॉर्डिंग आप डिसाइड कर सकते हैं कि आप बेटर चॉइस होगा। मुझे पर्सनली लगता है कि अगर आप पहले से Angular डेवलपर हैं तो React सीखने की ज़रूरत नहीं है, आप बेसिक नॉलेज ले लीजिए। React का बेसिक नॉलेज उतना ज़्यादा टफ नहीं होता। अगर आप Angular सीखने के बाद React अगर जानना चाहते हैं तो उसके कुछ फीचर्स आप जान लीजिए ताकि जो है आपको एज ए जनरल नॉलेज आपको आइडिया हो। आपको दोबारा से React सीखने की ज़रूरत नहीं है। वहीं अगर आप React डेवलपर हैं तो Angular सीखने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं और प्रोजेक्ट की ऐसी रिक्वायरमेंट है तो क्योंकि आप फ्रंट एंड डेवलपर हैं और कोई फ्रंट एंड डेवलपर मौजूद नहीं है तो आप जल्दी Angular भी सीख सकते हैं, React भी सीख सकते हैं। डजेंट मैटर आप कौन से डेवलपर हैं। तो कई बार प्रोजेक्ट के रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आपको सीखना पड़ता है, तो उस समय भी आप जो है Angular डेवलपर होते हुए भी React में काम कर सकते हैं और React डेवलपर होते हुए भी Angular में काम कर सकते हैं और भी सीखते हुए। ओके, क्योंकि अब कंपनी के बाद अगर एक्स्ट्रा रिसोर्स नहीं है तो आप ही को उसका जिम्मा संभालना पड़ेगा। तो I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि क्या आपके लिए सूटेबल चॉइस है। बट वन थिंग दोस्तों, अगर आप बात करें तो जो Angular है, Angular भी आई मीन Angular मैं इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि Angular की पॉपुलैरिटी कम है, तो Angular जो यूज करने वाले कंपनी है वो भी बहुत बड़े बड़े कंपनी है, जैसे गूगल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट आप यूज करते हैं, विंडोज़ यूज करते हैं। विंडोज़ में भी आई मीन माइक्रोसॉफ्ट हो गया, गूगल हो गया, एज्योर हो गया, ओके, अपवर्क हो गया, पेपाल हो गया, ये सब Angular यूज करते हैं दोस्तों। और जो आप विजुअल स्टूडियो में जो काम करते हैं ना, मीन्स मोस्ट ऑफ द जो React डेवलपर भी हैं या फिर कोई भी JavaScript डेवलपर है, तो जनरली विजुअल स्टूडियो में वो काम करते हैं। आई मीन वैसे कोई भी आ, आ, कोई भी programming लैंग्वेज के बंदे यूज कर सकते हैं, बट मैं अक्सर देखा हूँ कि जो JavaScript डेवलपर होते हैं वो विजुअल स्टूडियो में काम करते हैं, वो टेक्स्ट एडिटर में। और ये जो विजुअल स्टूडियो कोड है ना, वो भी जो है Angular में ही बना हुआ है। एंड सिमिलरली React का तो आपको पता है, नेटफ्लिक्स, फेसबुक, उबर, एयरबीएनबी, ये सारे टॉप जो वेबसाइट हैं, कंपनी है, वो यूज करते हैं React. तो दोनों ही जो है, दोनों में कोई भी सिलेक्ट करें, बैड चॉइस कुछ भी नहीं है। ओके, बट अगर आप Angular सीखना चाहते हैं तो फिर आ, मैं जनरली Angular से रिलेटेड बहुत सारे कोर्स मैं लॉन्च किया हूँ, तो आप जो है डिस्क्रिप्शन में आ, दिए गए नंबर पे आप कॉन्टेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you, thank you for subscribing the YouTube channel. Have a nice.